बच्चे ने उसने बेचारे ने क्या बिगाड़ा था उसका?
कोई कोई बात नहीं
और बदनामी मारे लाई सिर उनने। हम तो सारी ज़िंदगी के।
कोई नहीं बाबा जी रो मत रो मत। दे भाई बार बार
उसने बच्चे ने क्या बिगाड़ा उसका?
ये निर्दोष है, इस मारे आज तक इनके आँखों के आँसू नहीं रुक रहे हैं और निर्दोष परिवार मारा गया है, तोड़फोड़ भी हुई है, बाबा की हालत भी काफ़ी ख़राब है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि उन दोनों परिवारों में जालसाजी है, दोनों परिवारों में रोल है, क्योंकि अगर निर्दोष बंदे का चेहरा ना अलग ही दिखाई दे जाता है।
नमस्कार, मैं हूँ अजय भारद्वाज और आप इस समय ग्राउंड मीडिया देख रहे हैं और आप सभी को पता है कि जस हत्याकांड की गुत्थी अभी तक नहीं सुलझी है, क्योंकि प्रशासन की तरफ से तो बार बार दावा किया जाता है कि सुलझा दी गई, हालाँकि परिवार खुश नहीं है, संतुष्ट नहीं है, इसलिए संतुष्ट नहीं है क्योंकि वो कह रहे हैं कि राजेश का परिवार भी उसमें शामिल है। आप देख सकते हैं हमारे साथ एक बार फिर दोबारा मौजूद है वही बाबा जी जिनकी शुरू वाले दिन वीडियो वायरल होती है, फोटो वायरल होते हैं सोशल मीडिया के ऊपर कि एक ढोंगी और पाखंडी बाबा एक चार साल के मासूम बच्चे को उठा करके ले गया है। अगले ही दिन फिर एक वीडियो वायरल होती है प्रशासन की तरफ से, तीन दिन तक लगातार मीडिया में वीडियो चलती है कि राजेश के परिवार ने ताऊ ताई दादी ने ही उस बच्चे को मार दिया। तीन दिन के बाद अंजलि चाची का नाम आता है। इसी बीच पूरा देश पूरा हरियाणा इस बाबा जी को भूल जाते हैं, इसकी जो तकलीफ है उसको भूल जाते हैं। जो तकलीफ आप सबकी हम सबकी गलती की वजह से पूरी उम्र इसको जो तकलीफ में जीना पड़ेगा उन तकलीफों को भूल जाते हैं हम सभी भी। अभी जो तकलीफ इससे पहले की वीडियो में भी आपने देखा था कि फूट फूट करके बाबा रोने लग रहे थे, गुहार लगा रहे थे कि उस कातिल को चार साल के मासूम बच्चे के जो कातिल है उसको फांसी की सजा होनी चाहिए। जो तकलीफ गुजरी थी आपने पता ही बाबा जी, अभी भी बाबा जी बल्कि भावुक होकर के उस दिन की तरह रोने लग रहे हैं।
बिल्कुल होनी चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल जी, उसको बिल्कुल सजा होनी चाहिए जी, बिल्कुल कड़ी से भी कड़ी उसको सजा होनी चाहिए जो मासूम बच्चे को इतना जी हत्या कर सके, उसका क्या यकीन है।
हम्म बिल्कुल। पर खरक राम जी गाँव की जो बेटी है प्रियंका पहुँची है यहाँ पर, साथ में सुरेंद्र सरपंच है, खरक राम जी गाँव के सरपंच है, यहाँ पर पहुँचे और इंद्री गाँव से एक बेटी है पिंकी, वो भी यहाँ पर पहुँची है। बहन जी क्या कहना चाहेंगे खास तौर पर इस बाबा जी को लेकर के? कहीं ना कहीं हम कहेंगे कि हम सबकी गलती की वजह से जो इसको सजा मिली है, क्या कहना चाहेंगे?
हाँ हाँ।
एक छोटी सी गलती पूरी उम्र इसको सेध गई।
बिल्कुल, देखो भाई एक गरीब परिवार था और कहीं ना कहीं कुछ शरारती तत्व लगा लो, क्योंकि कुछ मैं सारे नहीं कहूँगी लेकिन कुछ एक ऐसे है जो बच्चों के साथ ऐसी हरकतें करते हैं।
हम्म हम्म
लेकिन कहीं ना कहीं गाँव वालों के भी मन में ये हुआ कि भी थैला देख के हाँ बाबा ने उठा लिया, ये उठा लिया।
हम्म
लेकिन पुलिस प्रशासन ने, चलो बाबा जी का तो निर्दोष है, कोई दोष नहीं है, पुलिस प्रशासन ने जो रिमांड लिया, चलो इनने तो अपना कबूल कर लिया भी मैंने बच्चे को नहीं उठाया, हालाँकि गाँव वालों ने भी यहाँ आके चेक किया।
हम्म
तो मैं ये चाहती हूँ कि अगर बाबा जी का ये हाल किया है तो जो आरोपी है जिनके घर से बच्चा मिला, तो क्या पुलिस प्रशासन ने उनका यही असर नहीं करना चाहिए था जो बाबा जी का किया है?
हम्म करना चाहिए बिल्कुल।
उनको आज तक पुलिस प्रशासन ने बोल रहे एक दिन का रिमांड ले दिया, पाँच दिन का ले दिया, उनको आज तक एक थप्पड़ भी पुलिस प्रशासन ने नहीं मारा है।
हम्म
लेकिन मैं चाहती हूँ कि जैसी बाबा जी की हालत कर रखी ना, ये तो दो गरीब परिवार मारे गए, एक तो गरीब परिवार ये मारा गया और जिसका बेटा मरा एक गरीब परिवार वो मारा गया।
बिल्कुल।
बिल्कुल
दो गरीब परिवार मारे गए किसी की जालसाजी की वजह से। अगर वो खुद कबूल कर लेती और खुद कबूल किया भी है उन्होंने, फिर भी पुलिस प्रशासन ने ऐसा रिमांड नहीं लिया जैसा बाबा जी का लिया था। और हमें बड़ा दुख है कि एक निर्दोष परिवार मारा गया। हालांकि ये तो अपना मांग कर या अपना गुजारा कर रहे थे, आ, लेकिन कहीं ना कहीं इससे मैं कहूँगी बाबा जी कोई दिक्कत नहीं, जो आपका कलंक लग गया था ना वो मिट चुका है,
हम्म।
चलो
क्योंकि आप एक
आप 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 ये मत
कौन
निर्दोष साबित हो
मानना,
बेटे यार?
चुके हैं।
आप ये मत मानिए बाबा जी कि आपके ऊपर कोई कलंक है।
हाँ हाँ, आपका कोई दोष नहीं।
आपने तो बल्कि और बाबाओं का स्वाभिमान को जिंदा रखा है।
जैसे जैसे आप अपना गुजारा करते हैं ना, वैसे गांव-गांव जाके आप अपना गुजारा करिए, आपके ऊपर कोई कलंक नहीं है। जिस भी किसी ने वो हत्या की थी वो असली कातिल उसके पकड़े गए। और भाई गरीब परिवार है, दुआई दे रहा है, जिन्होंने ऐसी हत्या की है उनको कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए।
हम्म
और लेकिन कहीं ना कहीं मैं भी ये गुजारिश करती हूँ पुलिस प्रशासन से, ये दरख्वास्त करती हूँ कि जैसा रिमांड बाबा का लिया ना वैसा उन कातिलों का लेना चाहिए।
हम्म
आज तक थप्पड़ पुलिस प्रशासन ने नहीं मारा उनको।
बिल्कुल। बहन जी, कुछ गांव वाले यहाँ पर आते हैं, बगैर सबूत बगैर तथ्य के आधार पर केवल एक मिथ्या बातें चलती हैं और बाबा जी का पूरा सामान तोड़ करके चले जाते हैं। इन्होंने बेड वगैरह सब कुछ दिखाया, शरीर भी तोड़ दिया, घर का सामान भी तोड़ दिया, सब अभिमान भी तोड़ दिया।
देखो वो तो एक जब चार साल का कोई बच्चा गया होता तो हर किसी का दिल में दर्द होता है, अभी पता चलता है।
हम्म
इसमें तो बाबा जी भी होते, इसका बच्चा उठा लिया तो इनके दिल में भी दर्द।
बिल्कुल बिल्कुल बेटे, बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म हम्म
देखो आ, उनका कोई कसूर नहीं है, लेकिन मैं कहूँगी कि भाई जितनी भी मदद हो उसका है ना, बाबा जी की हम उतनी मदद करवाएंगे।
हम्म हम्म
बाबा जी है मेरी तरफ से आपको
बाबा जी का
कौन है बेटे तुम अपने
जितनी, ना ना ना
नहीं नहीं कोई नहीं
आप रखो बेटे।
ना, मैं भी आपकी बेटी हूँ,
कोई नहीं बाबा जी मान्या करो, कोई बात नहीं,
चलो कौन कौन
ऐसी कोई वो नहीं है, मैं भी आपकी बेटी हूँ,
कोई बात नहीं बाबा जी।
सुबह ने गए तब सुबह
रखो। और जितनी भी सोशल साइट पे भाई इनका अकाउंट नंबर भी दे दिया जाएगा, क्योंकि एक गरीब निर्दोष परिवार मारा गया, उधर से वो निर्दोष परिवार मारा गया जिसका बेटा गया है, तो अकाउंट नंबर बाबा जी का दे दिया जाएगा।
हम्म हम्म
जिस किसी से भी थोड़ी बहुत मदद हो ना भाई, इस परिवार की मदद जरूर करो, क्योंकि अपना ये मांग तांग कर गुजारा करते थे, लेकिन पुलिस प्रशासन ने रिमांड के बाद ये गुजारा करने के लायक भी नहीं रहे हैं। जब तक ये स्वस्थ नहीं हो जाते जब तक इनकी मदद करो थोड़ी सी।
बिल्कुल भाई, देखो आप सबकी और हम सबकी एक छोटी सी गलती, यानी कि हम भावनाओं में बह करके जल्दबाजी कर देते हैं और किसी को भी मतलब बदनाम कर देते हैं सोशल मीडिया के माध्यम से। आज एक सोशल मीडिया एक ताकत भी है, वो ताकत इसलिए कि जस बेटे को न्याय दिलाने के लिए सोशल मीडिया पुरजोर ताकत लगाए हुए कि इस बेटे को न्याय मिलना चाहिए। कमजोरी इसलिए कि हम सबकी गलती, सोशल मीडिया की गलती की वजह से इस बाबा का रिमांड ले लिया जाता है पुलिस प्रशासन के द्वारा। इसके पूरे शरीर को लठों के साथ, हरियाणवी भाषा में कहते हैं कि गोला लाठी दे दी जाती है, बाबा बता रहे हैं, उल्टा लटका करके इसको पीटा जाता है।
अरे एक बात और है भाई अजय, जिस तरह वो कह रहे हैं ना कि भी राजेश का परिवार दोषी नहीं है, देखो ये निर्दोष बाबा ये दोषी नहीं है।
हम्म
आंखों से मतलब अंदर की वो नहीं रुक रही इनकी, कि
हम्म
बिल्कुल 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 जो बच्चे के साथ करा है
आंखों से आंसू नहीं रुक रहे इनके। तो
हम्म
जो बच्चे के साथ करया ना, वो बिल्कुल वो बिल्कुल मेरे तारीफ से, हमारे गुरुओं के तारीफ से बिल्कुल गलत करा उसने।
हाँ हाँ। गलत हुआ है।
बच्चे को कुछ नहीं कहना चाहिए था, वो तो मासूम बच्चा है, उसने तो आज तक बेचारे ने कुछ देखा भी नहीं।
इसकी आंखों के आंसू अभी तक नहीं सूखे हैं।
देखो, निर्दोष की आंखों के आंसू अभी तक नहीं सूखे। अगर राजेश की पत्नी और राजेश की माँ यदि दोषी नहीं है तो क्या उनको एक बार मीडिया के सामने आके सफाई नहीं देनी चाहिए?
हम्म हम्म
परिवार के सामने आकर सफाई नहीं देनी चाहिए? क्या उनका दिल नहीं पसीजा अभी तक?
हम्म।
ये निर्दोष है, इस मारे आज तक इनकी आंखों के आंसू नहीं रुक रहे हैं और निर्दो, निर्दोष परिवार मारा गया है, तोड़फोड़ भी हुई है, बाबा की हालत भी काफ़ी ख़राब है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि उन दोनों परिवारों में जालसाजी है, दोनों परिवारों में रोल है, क्योंकि अगर निर्दोष बंदे का चेहरा ना अलग ही दिखाई दे जाता है।
चलो भाई, वीडियो आपने देख ली है। फिलहाल जो बाबा जी हैं वही बाबा जी हैं। एक झूठी वीडियो वायरल होती है कि चार साल के मासूम बच्चे को उठा करके एक ढोंगी बाबा लेकर के चले जाते हैं और बाबाओं के ऊपर भी सवालिया निशान लगाए जाते हैं। तरह तरह की बातें, तंत्र की विद्या, पता नहीं मिथ्या बातें उड़ाई जाती है और इस बाबा को नुकसान भुगतना पड़ता है जिस चीज़ का। पूरा जो घर का सामान वो भी टूट जाता है। डिस्क्रिप्शन में बाबा जी का अकाउंट नंबर भी हम देंगे और बाबा जी का अकाउंट नंबर देने का उद्देश्य यह है ताकि इस परिवार को सहायता मिल सके, ताकि इस परिवार के ऊपर जो स्वाभिमान को ठेस पहुंचे इस बाबा जी के जो इस उम्र में जो इन्होंने चोट खाई है और जो परिवार जो घर का सारा सामान तोड़ कर करके गए हैं कि गरीब घर है पहले से ही, तो उसका कुछ भुगतान कर सके। आप सब सोशल मीडिया के जितने भी साथी हैं, जो भी आपकी इच्छा बने आप ज़रूर बाबा जी को डोनेशन ज़रूर करें ताकि इनका स्वाभिमान है जो इनका जो शरीर, मुझे नहीं लगता जो लठ जो इनको मार रखे हैं, हाथ अभी तक कांप रहे हैं, हाथों के ऊपर सूजन है, पैरों में सूजन है, खड़ा तक हुआ नहीं जा रहा। दो व्यक्ति लग करके इसको कुर्सी बैठाते हैं तब जा कर के ये बैठ पाते हैं। आंखों के आंसू अभी तक नहीं सूखे हैं, कुछ सहारा इनको मिलेगा, आप ज़रूर इनका सहारा बने। कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय ज़रूर रखें, justiceforjass आप ज़रूर रखें। जस को लेकर के ही ये पूरा जो हत्याकांड पूरा चर्चित चला है, तो इस वीडियो को शेयर करें। ग्राउंड मीडिया के लिए अपने कैमरामैन सहयोगी इंतजार के साथ मज़ा भारद्वाज।
राष्ट्र निर्माण की जानकारी के लिए ग्राउंड मीडिया चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।